हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम हाजिर हैं और एक शानदार रीजनिंग क्लास के साथ जो कि cits 2023 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये क्लास किसी भी ट्रेड से हो आप, अगर cits entrance exam देने जा रहे हैं तो आप सबके लिए ज़रूरी है। रीजनिंग और मैथ की क्लासेस सभी ट्रेड के लिए बराबर होती हैं और बराबर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये रीजनिंग और जो मैथ की क्लास चलती है वो सबके लिए जो है कंपलसरी है। तो चलिए आज की रीजनिंग क्लास को शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले जो लोग भैया नए जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आखिरी तक वॉच करें। और ये चैनल जो है cits entrance exam से रिलेटेड बनाया गया है, तो आप लोग जो है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए क्योंकि आपको इससे बहुत हेल्पफुल मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से जो है आपको अलग छांटना है, इनमें से अलग कौन सा है, तो निम्न में से डिफरेंट छांटना है। तो आप देखिए इसमें बड़े-बड़े अंक हैं, इसमें आपको दिख क्या रहा है, तो देखिए यहाँ पर है सात, सात से हो रहा है पाँच, पाँच से हो रहा है तीन और तीन से हो रहा है एक। तो आप सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं सात में से माइनस टू हुआ तो आपका कितना आ गया, सात में से माइनस टू हुआ तो पाँच आ गया, और पाँच में से माइनस टू हुआ तो तीन आ गया, और तीन में से माइनस टू हुआ तो एक आ गया। वैसे सेम दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर दो में से माइनस टू करेंगे तो आपका जीरो आएगा। लेकिन अगला देखते हैं हम, अगले, अगले में जो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है यही आपका राइट होगा, लेकिन आपका सी नंबर देख लेते हैं। नौ है, नौ में से सात हो गया, फिर पाँच हो गया, फिर तीन हो गया। देखिए माइनस टू माइनस टू, नौ से सात हुआ माइनस टू, सात से पाँच हुआ माइनस टू, पाँच से तीन हुआ माइनस टू। वैसे ऑप्शन नंबर डी देख लेते हैं, आठ से छः हो रहा है माइनस टू, छः से चार हो रहा है माइनस टू, चार से दो हो रहा है माइनस टू। तो मतलब कहने का ये है कि ये जो ऑप्शन नंबर ये तीन ऑप-, तीन ऑप्शन है, इनमें क्या हो रहा है, प्रत्येक अंक में माइनस टू करके लिखा गया है। लेकिन आपका जो ऑप्शन नंबर बी है इसमें ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर आप माइनस टू करेंगे दो में से माइनस टू तो माइनस टू करेंगे तो जीरो आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर चार है आगे, इसमें प्लस टू कर दिया गया है दो में, तो इसलिए आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। यही इन चारों में से क्या है, अलग है, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, <clears throat> अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द, अक्षर या संख्या को चुनिए। तो जो क्या चुनना है, विषम जो है। देखिए <clears throat> यहाँ पर अब छत्तीस से अड़तालीस हो रहा है, क्या करेंगे, छत्तीस से अड़तालीस, तो अड़तालीस में से अगर हम छत्तीस घटाते हैं तो कितना आएगा आपका आंसर, आपका बारह आएगा। अगर छ-, च-, छप्पन में से चौवालीस घटाते हैं तो कितना आएगा आपका, तो छप्पन में से चौवालीस घटाएंगे तो फिर आपका बारह आएगा। अगर आप यहाँ पर, अ, तय, अ, अठहत्तर में से अगर, अ, छिया, छाछठ, सॉरी छिहत्तर कह रहे हैं, मुँह से उल्टा निकल रहा है दोस्तों, सॉरी, तो जो अड़-, अठहत्तर में से छाछठ घटाएंगे उसमें भी आपका कितना आएगा, बारह आएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर तैंतीस में से चौंसठ को चौंसठ में से तैंतीस घटाते हैं तो आपका इकतीस आएगा। देखिए अब आप यहाँ पर समझ गए होंगे कि आपका जो option number B A C है इसमें जो है आपस में घटाने पर जो है बारह आ रहा है, और लेकिन अगर बात की जाए आपके जो है डी वाले ऑप्शन में घटाने पर इकतीस आ रहा है, तो इसलिए आपका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। यही इन चारों से अलग है। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, अलग होगा। तैंतीस माइनस चौंसठ जो ऑप्शन है ये इन सबसे अलग होगा। अलग क्यों होगा, क्योंकि और तीनों को घटाने पर बारह आ रहा है, माइनस सॉरी माइनस कह रहे हैं बारह आ रहा है, बाकी इसके जो है चौंतीस चौंसठ में से तैंतीस घटाने पर आपका जो है इकतीस आ रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो कि डायरेक्शन से है। हमने आपको डायरेक्शन के बारे में बताया दोस्तों, इधर की दिशा पूरब की होगी, ऊपर की दिशा जो है उत्तर की होगी, इधर की दिशा दक्षिण की होगी और इधर की दिशा सॉरी इधर की दिशा पश्चिम की ओर होगी ये वाली, और ये दिशा आपकी दक्षिण होगी। तो इसी को ध्यान में दे करके हम क्वेश्चन को अपने सॉल्व करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन को अब हम सॉल्व करते हैं। आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है आपका दोस्तों कि एक विक्रेता अपने घर से चलना प्रारंभ करता है, वह अपनी गाड़ी को दो किलोमीटर उत्तर की ओर ले जाता है। तो चलिए ये यहाँ पे विक्रेता है, दो किलोमीटर ऊपर की ओर उत्तर की ओर, ये हो चला गया उत्तर की ओर दो किलोमीटर। फिर कह रहा है फिर वह पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चलता है। तो ये देखिए पश्चिम की ओर कहाँ चला गया, तीन किलोमीटर चला गया, ये पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चला गया। फिर वह दक्षिण की ओर मुड़कर सात किलोमीटर चलता है। तो दक्षिण की ओर मुड़ा और कितने किलोमीटर चला, सात किलोमीटर चल दिया। अब दक्षिण को मुड़ा सात किलोमीटर चल दिया। वह अपनी बाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर चलता है, तो बाईं ओर उसकी ये होगा, तो बाईं ओर मुड़ करके कितने किलोमीटर चलता है, तीन किलोमीटर चलता है। अब क्या कहा कहा जा रहा है कि अब वह अपने घर से किस स्थिति में है। तो ये रहा उसका घर भैया, यहाँ यहाँ से चलना प्रारंभ किया था और यहाँ पर वो है दोस्तों। तो आप देखिए एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहूँ दोस्तों, कुछ लोग को कंफ्यूजन होता है बायां कैसे होगा, जैसे इस पॉइंट पर आया था तो यहाँ से बायां उनको नहीं पता चलता। तो देखिए एज्यूम करिए आप जो है दक्षिण की तरफ जा रहे हैं, यहाँ पर आप खड़े हैं, यहीं पर यहीं पर खड़े होंगे तो दक्षिण आपका इधर मुंह होगा, इस तरफ आपका मुंह होगा, तो इस तरफ मुंह होगा। तो आप एज्यूम करिए अगर आपका इस तरफ मुंह होगा तो आपका बायां किधर होगा, तो बायां इधर ही तो होगा जिधर हमने बनाया। तो ऐसे ही आप लोग जो है मान लीजिए जैसे आप दक्षिण की तरफ जाते हैं तो आपका बायां किस तरफ पड़ेगा, इसी तरफ तो पड़ेगा। देखिए मोबाइल पर मत फोकस करिए, अगर ऐसे फ्रंट में खड़े हो जाएंगे मोबाइल के बगल में तो आपका बायां इसी तरफ पड़ेगा जिस तरफ हमने ये लाइन खींची है। तो चलिए दोस्तों अब इसको जो है हम डायमेंशनिंग कर लेते हैं, क्या क्या दिया गया है। दो किलोमीटर इधर चला था, उसके बाद फिर कितना चला था, तीन किलोमीटर चला था, और फिर उसके बाद सात किलोमीटर चला था, और फिर यहाँ पर तीन किलोमीटर चला था। तो देखिए दोस्तों ये वाली डिस्टेंस ये वाली डिस्टेंस बराबर है, तो मतलब इसका जो प्रारंभिक पॉइंट था घर और जहाँ पर खड़ा है वो पॉइंट एक दूसरे क्या होंगे, सीध में होंगे।
और ये टोटल दूरी देखिए, ये टोटल दूरी आपकी सात है और ये दूरी आपकी कितनी है, दो है। तो अगर ये टोटल सात है और दो घटा देंगे तो ये वाली दूरी हमको मिल जाएगी नहीं, इसके घर से और इसके इसके बीच की दूरी तो मिल जाएगी। कितनी होगी ये दूरी, ये दूरी होगी आपकी पाँच। कितनी होगी, पाँच। तो अब देखिए दोस्तों, तो ये इसका घर है, कह रहा है वह अपने घर से किस स्थिति पर है, तो घर ये है और है कहाँ पर ये, तो घर से ये किस स्थिति पर है, दक्षिण की तरफ है कि नहीं, घर से ये दक्षिण की तरफ है। देखिए नीचे है, घर से दक्षिण की तरफ, और दूरी कितनी है, पाँच किलोमीटर। तो ये क्या होगा आपका राइट आंसर, पाँच किलोमीटर दक्षिण की तरफ। घर से दूरी क्या है, पाँच किलोमीटर दक्षिण की तरफ। तो आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी। <clears throat> बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, ये भी दोस्तों आपका डायरेक्शन से है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कि राहुल और श्याम अपने साइकिल साइकिलिंग करना प्रारंभ करते हैं, अपने क्लब से साइकिलिंग प्रारंभ करते हैं। तो चलिए ये हो गए, यहाँ से मान लीजिए आपका क्लब हो गया इनका, इनका क्या हो गया, ये ये क्लब हो गया। <clears throat> चलिए अब एक को रेड से बनाएंगे, एक को ग्रीन से बनाएंगे। तो करना प्रारंभ करते हैं। राहुल ग्यारह किलोमीटर दक्षिण की ओर चलता है। तो हरे जो मैं लाल से बनाने चल रहा हूँ ये राहुल हैं, तो आप ध्यान दीजिएगा, राहुल ग्यारह किलोमीटर ये देखिए चल दिया, कहाँ पर, यहाँ पर चल दिया उन्होंने दक्षिण की तरफ। फिर बाईं ओर मुड़कर पंद्रह किलोमीटर चलता है, तो बाईं ओर मुड़े पंद्रह किलोमीटर चल दिया इन्होंने, ठीक है। <clears throat> अब क्या कह रहा है, उसी समय श्याम सात किलोमीटर पूरब की ओर चलता है। तो सिंपली दोस्तों आप लोग क्या करिए, अभी अभी जो है अब हम इसको हरे से बनाएंगे। ये श्याम चल दिया, श्याम हरे से सात किलोमीटर पूरब की ओर चल दिए। अब सात किलोमीटर पूरब की ओर चलने के बाद वह चलने के बाद क्या कह रहा है आगे, सात किलोमीटर पूरब की ओर चलता है और फिर दक्षिण की ओर मुड़कर सत्रह किलोमीटर चलता है। तो इसके यहाँ से दक्षिण की ओर कहाँ होगा, नीचे होगा, सत्रह किलोमीटर चलेगा दोस्तों। तो सत्रह किलोमीटर आपका ये आगे सत्रह किलोमीटर। अब क्या कह रहा है, सत्रह किलोमीटर जो है दक्षिण की ओर चलता है। उसके बाद फिर कह रहा है कि आठ, फिर उसके बाद कह रहा है बाईं ओर मुड़कर आठ किलोमीटर चलता है। तो बाईं ओर इसका ये होगा, मुड़ करके कितना दूर चला, आठ किलोमीटर चला। सिंपली दोस्तों अब क्या कह रहा है, अब कह रहा है कि राहुल के संदर्भ में श्याम कहाँ है। तो ये रहे लाल वाले राहुल और ये रहे श्याम आपके हरे वाले। तो राहुल के संदर्भ में जो ये राहुल हैं इसके संदर्भ में आपका श्याम कहाँ है आपको बताना है। तो सिंपली सबसे पहले हम अब देख लेते हैं इसमें जो है कितनी कितनी दूरी पर दिया गया था। सबसे पहले राहुल कितना चला था, ग्यारह किलोमीटर चला था। उसके बाद कितना चला था, ये पंद्रह किलोमीटर चला था। बाईं ओर मुड़कर कितना चला, पंद्रह किलोमीटर। फिर उसके बाद में ये जो है आपका श्याम जो था पहले सात किलोमीटर चला, यहाँ पर कितना चला, सात किलोमीटर चला। उसके बाद फिर कितना चला, ये चला आपकी दूरी सत्रह किलोमीटर चला। फिर उसके बाद देखिए दोस्तों सत्रह किलोमीटर चलने के बाद आपका फिर कितना चला, आठ किलोमीटर चला। कितना चला, आठ किलोमीटर। ये दूरी कितनी है आपकी, आठ किलोमीटर है। चलिए दोस्तों अब देखिए, अगर आप ढंग से इसको समझिए तो देखिए यहाँ पर अब मैं इसको आपको ब्लैक से समझाऊंगा। देखिए ये दूरी आपकी कितनी है, सत्रह है। कितनी है, सत्रह है।
और ये दूरी टोटल कितनी है आपकी, ये आप ये दूरी टोटल ग्यारह है दोस्तों, सॉरी ये दूरी आपकी कितनी है, सत्रह है। अब देखिए, अब आपको ये दूरी अगर ग्यारह दी गई है, ये दूरी अगर टोटल दूरी सत्रह दी गई है और यहाँ तक की दूरी आपकी, यहाँ तक की दूरी जो ये दूरी है आपकी ग्यारह दी गई है, टोटल आपको सत्रह दी गई है। अगर ये दूरी आपको फाइंड करनी है, ये वाली दूरी जो मैं डॉटेड कर रहा हूँ, तो क्या करेंगे, सत्रह में से ग्यारह घटा देंगे कि नहीं, ये दूरी आपको मिल जाएगी। ये कितनी होगी, छः, और यही दूरी इसके और इसके बीच की दूरी होगी। देख लीजिए चाहे आप, ये दूरी भी कितनी होगी, छः ही होगी। समझ रहे हैं ना आप कैसे, क्योंकि ये टोटल जो थी आपकी ग्यारह थी, ये टोटल आपकी सत्रह है। अगर आपको इस बीच की दूरी जो यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक की फाइंड करनी है या फिर यहाँ से यहाँ तक की फाइंड करनी है, तो जो ये दूरी होगी वही ये दूरी होगी दोस्तों। तो आपका सत्रह में से ग्यारह घटाएंगे छः आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अब छः दूरी तो हो गई। अब क्या ये जो राहुल है और जो ये श्याम है एक ही सीध में है कि नहीं, ये देखनी बाकी है। तो देखिए सिंपल सा, तो जो राहुल और श्याम है, सिंपली देखिए दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दूरी कितनी है, सात है, और ये टोटल दूरी कितनी है, पंद्रह है। कितनी है, पंद्रह है। तो देखिए सात ये हो गया, ये इधर का, और ये इसी के जस्ट नीचे आएंगे आठ ये हो गया, तो आठ सात कितना होता है, पंद्रह होता है। और ये टोटल कितनी है, पंद्रह, मतलब ये यहाँ से पंद्रह चलता है और ये यहाँ सात चलने के बाद फिर आठ चलता है, मतलब ये दोनों पॉइंट एक दूसरे क्या है, सीध में है, और इनके बीच की दूरी कितनी है, छः किलोमीटर या फिर छः आप समझ लीजिए किलोमीटर में तो है ही। तो आप कह रहा है राहुल के संदर्भ में श्याम कहाँ है, तो राहुल आपके ये ऊपर है और श्याम कहाँ है, श्याम आपके नीचे हैं। तो राहुल के संदर्भ में श्याम कहाँ है, छः किलोमीटर दक्षिण की तरफ। कहाँ है, छः किलोमीटर दक्षिण की तरफ। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका डी राइट हो जाएगा, छः किलोमीटर दक्षिण की तरफ। आशा करते हैं आप लोग को क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, <clears throat> अगला क्वेश्चन कह रहा है ब्लड रिलेशन से है कि ए ने बी से कहा, तो ये ए है और ये आपके बी हैं, ये ने बी से कहा, ए ने बी से कहा, क्या कहा कि मेरे भाई के ससुर, <clears throat> तो ये इनके भाई बी के कोई भाई होंगे, मान लीजिए ये प्लस मान लीजिए इनके कोई भाई हैं, इनके ससुर, ये मान लीजिए इनके क्या होंगे, ससुर हो गए। मेरे भाई के ससुर तुम्हारी बहन के पिता हैं, तो इनकी बहन मान लीजिए, इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है, ये ऐसे इन्होंने इनसे कहा, तो इनकी बहन मान लीजिए कौन सी हो गई, मान लीजिए आपके ये इनकी बहन हो गई, ठीक, के पिता हैं, इनके क्या हैं, पिता हैं, मतलब ये क्या हो गए, इनके पिता हैं, और ये क्या है इनकी, ये क्या है इनके, इनके ससुर हैं, ससुर आप ऐसे समझ लीजिए, सा लिख दिया है। तो अब कह रहा है ए और बी एक दूसरे से कैसे संबंधित हैं। <clears throat> सिंपली देखिए कह रहा है ए बी से कहता है कि ए का जो भाई है उसके जो ससुर हैं, ये वाले जो उसके ससुर हैं, जैसे ए ने ए ने बी से कहा कि जो उसका भाई है ए का, उसके जो ससुर हैं उसकी बी की बहन के पिता हैं। तो ए और बी एक दूसरे से कैसे संबंधित, आप देखिए कह रहा है कि ए जो ए के भाई की पत्नी का भाई है, जो बी है वो ए के भाई की पत्नी का भाई है। तो देखिए जो बी है ए के भाई मान लीजिए ये की पत्नी, तो इनका ससुर, इन अगर इन, ये बेटी हैं, अगर इनके ससुर की पुत्री हैं ये, तो जाहिर सी बात है इनकी पत्नी होंगी, तो पत्नी होंगी तो इनका भाई भी होगा ही। तो आपका राइट आंसर ए ही हो जाएगा। कैसे? कह रहा है बी ए के भाई की पत्नी का भाई है, तो जो बी है, ये देखिए ये बी है, ए हैं, ए के भाई ये हैं, इनके ससुर ये हैं, और इनके ससुर जो हैं उनकी पुत्री ये हैं। तो क्या कह रहा है, और इनकी पुत्री का जो है, ससुर की पुत्री का ही तो बी भाई है, तो जो बी है वो ए के, जो बी है ए के भाई की पत्नी का भाई है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये भी ब्लड रिलेशन से बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि पी क्यू का भाई है। चलिए देख लीजिए, बहुत अच्छा है। पी जो है वो क्यू का भाई है, तो ये दोनों एक दूसरे से जो है अपना जो है एक ही जनरेशन के हैं, एक ही जनरेशन को एक ही सीध में लिखते हैं। तो जो पी है वो क्यू का भाई है, तो क्यू का अगर पी भाई है तो पी क्या होगा, पी क्या होगा, पुरुष होगा, ठीक है। पी क्या होगा, पुरुष होगा, क्योंकि पी क्यू का भाई है। उसके बाद कह रहा है आर का बेटा है, तो इधर हो गए आर, आर का क्या होगा, ये क्या हो गया, आर का बेटा हो गया। उसके बाद कह रहा है वी टी की बहन है, तो वी क्या है, वी जो है टी की क्या है, बहन है, टी की बहन है, तो वी क्या हो गई, वी स्त्री हो गई, महिला हो गई। उसके बाद कह रहा है जो क्यू की पुत्री है, क्यू की क्या है, क्यू की क्या है, पुत्री है, तो ये क्यू की क्या हो गई, पुत्री हो गई, क्यू की क्या हो गई, पुत्री हो गई। उसके बाद कह रहा है आर एस का पति हो, तो आर जो है यहाँ पर कोई एस है उनका पति होती है, ये माइनस हो गई, ये प्लस हो गए, आर एस का पति है। तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए दोस्तों, अगर आर जो पी का, अगर पी जो है क्यू का भाई है तो जो पी के पिता और माता होंगे वो क्यू के भी होंगे, और यदि वी जो, वी जो है टी की बहन है तो वी की जो माता है और वो भी टी की भी क्या होंगी, <clears throat> माता होंगी। तो चलिए देखते हैं। कह रहा है जो वी है वो एस की पौत्री है, तो वी जो है वो एस की पौत्री है, तो देखिए वी जो है एस की पौत्री है, तो चलिए देखिए यस ये है और वी जो है बिल्कुल सही है, क्योंकि जो एस है, एस की क्या है, यस क्या है, यस माता पिता है किसके, पी क्यू के, और क्यू की जो है वी क्या है, पुत्री है। तो जब वी, जब बी की जो है क्यू की पुत्री है और क्यू की माता यस है, तो जाहिर सी बात है यस किस क्या होगी, वी क्या होगी, यस की पौत्री होगी। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। उसके बाद आगे का भी क्वेश्चन चेक कर देते हैं। आर क्यू के दादाजी हैं, तो बताइए आर क्यू के दादाजी होंगे कि आर यहाँ से देखने पर पता चल रहा है आर जो है क्यू के पिता है, तो आर क्यू के क्या है, पिता है। उसके बाद कह रहा है यस टी की माँ है, तो यस जो है टी की माँ नहीं है, टी की, टी की माँ यस है ही नहीं, क्यू जो है टी की माँ है। देखिए यहाँ पर अगर वी टी की बहन है तो जो क्यू की माँ होगी वही टी की माँ होगी, तो यस हो गई नहीं, ये भी गलत है। उसके बाद कह रहा है वी पी का भतीजा है, वी जो है पी का भतीजा है, तो वी पी का भतीजा कैसे होगा, पी का भतीजा नहीं होगा, मामा होगा, क्योंकि जो पी है वो क्यू का भाई है, और क्यू का भाई है तो क्या होगा, वी जो होगा वो पी का, पी जो होगा वी का क्या होगा, मामा होगा। वी जो होंगे पी के क्या होंगे, भांजा या भांजी होंगे। आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इसको सार्थक क्रम में लिखना है। तो सबसे पहले क्या आता है, सबसे पहले दोस्तों आपका गांव, ग्राम आएगा, दो नंबर आएगा। उसके बाद गांव के बाद क्या आता है आपका तालुका आएगा, तीन नंबर आएगा। तालुका के बाद क्या आता है दोस्तों, जिला आता है, चार नंबर आएगा। डिस्ट्रिक्ट आता है, चार के बाद आपका क्या आता है, डिस्ट्रिक्ट के बाद स्टेट आता है, पाँच नंबर हो जाएगा। उसके बाद नेशनल आता है, एक नंबर हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर दोस्तों दो तीन चार पाँच एक, तो दो तीन चार पाँच एक, तो दो तीन चार पाँच एक आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। राइट आंसर आपका क्या होगा, सी हो जाएगा। <clears throat> बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें कह रहा है कि लुप्त स्थान पर क्या होगा। तो सिंपली देखिए दोस्तों, सात से पाँच हो रहा है, तो सात से पाँच क्या हो रहा है, सात से पाँच होने पर जो है माइनस टू कर दिया गया। क्या माइनस टू करेंगे हम जो है तो पाँच आ जाएगा। अब पाँच से दो हो रहा है तो क्या किया गया है, पाँच में क्या कर दिया गया, माइनस थ्री कर दिया गया, तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। अब देखिए माइनस टू हुआ, माइनस थ्री हुआ, अब दो में माइनस फोर करेंगे, क्या करेंगे, दो में माइनस चार करेंगे, तो दो में माइनस चार करेंगे तो माइनस टू आएगा, और माइनस टू में माइनस माइनस पाँच करेंगे तो माइनस सेवन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका माइनस टू जो है आंसर हो जाएगा। समझ में आया कैसे किया गया? देखिए यहाँ पर मैं फिर से आपको एक बार समझा दे रहा हूँ अच्छे से, एक बार और देख लीजिए, ये क्वेश्चन अच्छा है, लेकिन आपका राइट आंसर जो है दोस्तों, राइट आंसर आपका ए होगा, माइनस टू। कैसे हुआ, देखिए यहाँ पर सात है, सात से पाँच कैसे हुआ, सात में माइनस टू कर दीजिए तो पाँच आ जाएगा। पाँच में माइनस जो है टू के बाद क्या आता है, माइनस थ्री कर दीजिए, तो माइनस थ्री पाँच में करेंगे तो दो आ जाएगा। उसके बाद में फिर जब माइनस टू करेंगे जब दो आ जाएगा। अब अगर हम दो में माइनस फोर करेंगे तो आपका जो राइट आंसर होगा वो आ जाएगा। अगर हम दो में माइनस फोर करते हैं तो माइनस टू आएगा दोस्तों। और उसके बाद माइनस टू के बाद अब देखिए माइनस फोर कर दिया, अब माइनस फाइव करेंगे, अगर माइनस टू में माइनस फाइव करते हैं तो माइनस सेवन आ जाएगा। तो इसलिए आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि आपको जो है कह रहा है एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक शब्द, एक पद, एक संख्या लुप्त है। दिए एक शब्द, एक संख्या, एक पद लुप्त कहने का मतलब इन तीनों में से एक है, तो सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करे। तो बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग इसका जो है मैं आपको बता दे रहा हूं कि ये इस तरह का क्वेश्चन हमने कराया है। तो ये आज का आपका होमवर्क रहा, आपको बताना है। इसमें जो है दोस्तों मैं कोई हेल्प नहीं करूंगा, मैंने ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन कराए आप लोग को। तो ये आज आपका होमवर्क रहा और आप लोग इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में कर देंगे। और आपको वीडियो कैसी लगी आप इसके बारे में भी ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।